Hello friends, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, अभी हमारे mango plant पर फ्लावरिंग का सीजन चल रहा है, यानी आपने भी अपने गार्डन में अगर mango का पौधा लगाया होगा तो उस पर भी फ्लावरिंग शुरू हो चुकी होगी। पिछले साल मैंने अपने mango से एक छोटे से पौधे से लगभग 20 से 30 किलो आम प्राप्त किया था और इसकी केयर मैंने कैसे की थी इस पर एक मेरी डिटेल video है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके उस video को जाकर देख सकते हैं। आज के इस video में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि जब आपके आम के पौधे पर फूल आ जाएं तो उसकी केयर कैसे करनी चाहिए, यानी उसमें क्या फर्टिलाइज़र देना चाहिए, pesticide और Fungicide का स्प्रे कब और कैसे करनी चाहिए ताकि आगे आम के पौधे में ढेर सारे फ्रूटिंग हो। दोस्तों, ये जो मेरा प्लांट आप देख पा रहे हैं ये दो साल का mango का प्लांट है और ये एक ग्राफ्टेड प्लांट है। ग्राफ्टेड प्लांट में जल्दी फ्रूटिंग हो जाती है। यही इसका ग्राफ्टेड पोर्शन है। यहाँ पे भी शेप आपको दिख रहा होगा, ये भी ग्राफ्टिंग से ग्राफ्ट किया गया था। किसी किसी पौधे में ग्राफ्टिंग पोर्शन बिल्कुल नीचे होता है, तो यहाँ पे एक ज़रूरी बात आप जान लें, ग्राफ्टेड पोर्शन को हमेशा मिट्टी से ऊपर रखना है। अगर मिट्टी में दब जाता है आपका ग्राफ्टेड पोर्शन तो आपका आम का पौधा सीधे मर जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी आप अपने आम के पौधे में कोई भी Fungicide या pesticide का स्प्रे नहीं करें, क्योंकि अभी आम का पौधा फूलों से लदा हुआ है, इसका फ्लावरिंग का सीजन है। फूल सभी ब्रांच पे आपको दिख रहे होंगे। इस समय जब फूल आपके आम के पौधे में आ जाएं तो इस टाइम Fungicide pesticide का स्प्रे नहीं किया जाता है, क्योंकि पॉलिनेशन का जो प्रोसेस होता है मधुमक्खियों के द्वारा, वो मधुमक्खियाँ जो हैं वो मेडिसिन के कारण, Fungicide और pesticide के कारण फूलों तक नहीं पहुंच पाती है, इन फूलों से दूर भागती है। तो अभी कोई ज़रूरी नहीं है Fungicide pesticide का स्प्रे करना। आप जनवरी में ही Fungicide और pesticide का स्प्रे कर ले, जब आपके आम के पौधे पर बहुत ही छोटे-छोटे फूल हों। तो इस टाइम आप बिल्कुल भी Fungicide pesticide का स्प्रे नहीं करें, नहीं तो पॉलिनेशन का जो प्रोसेस है वो रुक जाएगा, जिससे आपके आम के पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट नहीं बन पाएंगे। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है मिट्टी की गुड़ाई करना। अभी आप अपने आम के सारे पौधे में मिट्टी की गुड़ाई अवश्य कर दें। देखिए, गुड़ाई करने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे कि गुड़ाई करने से मिट्टी भुरभुरी हो जाती है, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है, रूट्स को फैलने के लिए ज़्यादा स्पेस वहाँ पे मिलता है और जो भी बेनिफिशियल वहाँ पे बैक्टीरियाज होते हैं मिट्टी में वो एक्टिव हो जाते हैं और जो भी खतरनाक बैक्टीरिया होते हैं पौधों के लिए वो ख़त्म हो जाते हैं, सनलाइट से मर जाते हैं। सनलाइट भी रूट्स को प्रॉपर मिलते रहते हैं, एयर भी रूट्स में प्रॉपर जाती रहती है। तो गुड़ाई करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो आप हमेशा अपने पौधे में गुड़ाई करते रहें। और तीसरा सबसे फाइनल हम जान लेते हैं फर्टिलाइज़र के बारे में। देखिए, अभी फ्लावरिंग टाइम है, mango में फूल आ रहे हैं, तो इस टाइम फूल के समय आप अपने mango plant में कोई भी नाइट्रोजन वाला फर्टिलाइज़र नहीं दें तो बेहतर है, क्योंकि नाइट्रोजन वाला फर्टिलाइज़र देने से आपके आम के पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ होगी, पत्तियां उसकी ज़्यादा से ज़्यादा नई होगी, ज़्यादा पत्तियां हरी निकलेंगी, न कि फ्लावरिंग बूस्ट होगा। तो दोस्तों, अभी फूलों का सीज़न में आप अपने आम के पौधे में ज़्यादा फल लेना चाहते हैं तो उसमें आप पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करें, यानी जिस फर्टिलाइज़र में पोटास की क्वांटिटी होती है वह वैसा फर्टिलाइज़र आप अपने पौधे में डालें, जिससे पौधों में ज़्यादा से ज़्यादा mango बन सके। तो दोस्तों, अगर आप केमिकल यूज करना चाहते हैं तो मार्केट में मिलने वाले पोटेशियम का यूज कर सकते हैं, जिसे रेड पोटास भी कहा जाता है। उसकी जगह आप एन पी के जीरो जीरो पचास का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप केमिकल यूज नहीं करना चाहते तो आप केले के छिलके से बना खाद यानी बनाना पिल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का भी यूज कर सकते हैं। मैं जिस फर्टिलाइज़र का यूज कर रहा हूँ ये आम और केले के छिलके से बना हुआ फर्टिलाइज़र है। साथ ही साथ इसमें कुछ किचन वेस्ट भी है, तो इसमें भरपूर मात्रा में पोटेशियम है जो हमारे पौधों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं लगभग एक के जी के आसपास अपने आम के इस पौधे में चारों तरफ सर्कल में डाल देता हूँ। दोस्तों, सिर्फ पोटेशियम से ही हमारे आम के पौधे में ज़्यादा फ्रूट नहीं लगेंगे, यहाँ पे हमें कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट भी अपने पौधों को ज़रूर देनी चाहिए। तो मैं माइक्रो न्यूट्रिएंट के लिए सीवीड एक्सट्रैक्ट का यूज कर रहा हूँ, यानी समुद्री शैवाल से बना हुआ फर्टिलाइज़र, जिसमें भरपूर मात्रा में माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं, तो ये पौधों के लिए काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। तो इस फर्टिलाइज़र को भी मैं एक मुट्ठी लगभग 50 ग्राम अपने आम के पौधे में चारों तरफ सर्कल में दे देता हूँ। ये लिक्विड फॉर्म में भी आता है, तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। ये मैं जो यूज कर रहा हूँ ये ग्रेन्युलर फॉर्म में है, तो मैं इसके दाने को चारों तरफ अपनी आम के पौधे में मैं स्प्रिंकल कर देता हूँ और ऊपर से मिट्टी से मैं ढक देता हूँ। सबसे लास्ट में एक और आपको ज़रूरी बात यहाँ पे बताना चाहता हूँ। अक्सर आम के पौधे में जो भी उसके मेन ब्रांच होते हैं, जो स्टेम होता है, उस पर चींटियाँ और कीड़े चढ़ते रहते हैं और उसे खाते रहते हैं, जिसकी वजह से जो स्टेम है वो ख़राब होते रहता है। तो यहाँ पे मैं आपको बहुत ही एक सस्ता उपाय आपसे शेयर करने वाला हूँ। आप बिल्कुल चूने से उसे, चूने को घोल लें, जो मार्केट में चूना मिलता है दोस्तों, उसे आप अच्छी तरह से पानी में घोल कर उसे पेंट कर दें, ताकि जो भी चींटियाँ दीमक वगैरह होंगे वो आपके पौधे में नहीं चढ़ेंगे और आपका पौधा इस तरह से बच, बचा रहेगा, उससे पौधों को नुकसान नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों, ये video आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर ये video आपको पसंद आई हो तो हमारे इस video को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार हैं तो मेरे चैनल simple home gardening को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।